के परिधान चड़ा था विश्वगुरू का वे परिधान बचाने में उम्री थी ज्वाला शौर एक्रांती की मा की शाख बचाने में पर क्या अर्थ हुआ अभियानों का संधर्शों का बलिदानों का तुतो जशी च्छाया का रण की खून से लथपत काया का था सभिधा प्रेम जो पुर्खों का संसेन्टालिस को लांग गया मुगलों कोरों से भी जीता था पर काले अंग्रेजों से हार गया अंग्रेजी के तूटे फूटे शब्द मधूर अब लगते हैं साहित सब्धिसी बाशा तो अब तीन चुभन के लगते हैं वेदों में तो किस्से हैं? आज की विवा की विचालधारा क्या है? कि वेदों में तो किस्से हैं? इतिहास उन्हें पस रहने दो अरे भारत मा का मस्तक भी पीड़ा से तब जुग जाता है जब भारत मा का बच्चा हिंदी कहने में कतराता है अरे माथे का चंदन हिंदी है भारत का बंदन हिंदी है गोरों का मर्दन हिंदी है लोटा अभिननन हिंदी है हिंदी राग नहीं हिंदी राग नहीं, अनुराग नहीं, बंदूक नहीं, संदूक नहीं, अलगाव नहीं, टकराव नहीं, लोगों के दूशित भाव नहीं, ना ही हिंदी अभिलाशा है, अरे जोडे जोंत इस बेटों को, हिंदी तो भारत मा की आशा है, हिंदी तो भारत मा की आशा है, पर तरसकार उस भाशा का गर्म लहू बल खाता है जब हिंदी मा के सम्मुख को प्रश्ट चिन्न दिखलाता है मुझे ग्रिणा नहीं अंग्रेजी से ना ही हिंदी पर अभिमान है मैं भारत मा का बेटा हूँ उसकी भाशा का सम्मान है समिधान का 341 संशोदन इस बात को सामाजिक रूप से मानेता देता है कि हिंदी जिसकी लिपी देवनागरी है वे भारत की आधिकारिक भाशा निउप्त की जाती है नमस्कार मेरा नाम उप्लक शर्मा है और मैं नम्मी कक्षा का छात्र हूँ समिधान का यह संशोदन 14 सितंबर 1949 को हुआ था जिसके बाद गत वर्ष 1953 में पहली बार हिंदी दिवस मनाया गया था प्रतिवर्ष 14 सितंबर को पूरे भारत वर्ष में हिंदी दिवस मनाया जाता है वर्ष 1918 में गांदी जी ने हिंदी साहित्य सम्मेलन में पहली बाद हिंदी को भारत की अधिकारिक और राष्ट भाषा बनाने का फैसला सुनाया था जिसके बाद 14 सितंबर 1949 को समिधान सभा में पूरे मत के साथ हिंदी को भारत की आधिकारिक और कारेकारिक भाषा निप्त किया गया था हिंदी केवल एक भाषा नहीं बलकि भावना है हिंदी हमारे दिल की भाषा है जो कश्मीर से कन्या कुमारी तक संसद से सड़गों और साहित्य से लेकर सिनिमा तक समवाद का सबसे बड़ा पुल बनकर सामने आती है किन्तु बड़े दुक की बात है कि हिंदी अपने ही देश में अपने ही बेटे बेटियों द्वारा अपमानित होती है हिंदी के ही देश में ये सुनना कि हिंदी तो पानी पुरी बेशने वालों की भाषा है अंतरमन को आहत कर देता है हर भाषा के ताल उसकी सांस्क्रितिक साहत्य और एतिहासिक दरोहर को समझाते हैं और उसका एक प्रतिभिम्ब दिखलाते हैं यदि कोई वेक्ति हिंदी बोलता है या अवधी भी बोलता है तो दोनों ही भाषाएं उसकी मात्र भाषाएं हैं यदि आपने हिंदी पर कीचर उचाला या अवधी पर भी कीचर उचाला तो उसके चींटे बाबा तुलसी दास जी पर भी पढ़ते हैं दिनकर वह महादेवी वर्मा पर भी पढ़ते हैं यदि ब्रज भाषा को छोटा कहा तो आपने सुर्दास, रसखान, खनारं, केशव, बिहारी, आदी सभी रेचेताओं को छोटा कह दिया हिंदी में दुनिया का सबसे बड़ा पुस्तकाले है और ये अंग्रेजी के बाद दुनिया की सबसे ज़्यदा बोले जाने वाली भाषा है आज के जिस दौर में लोग अंग्रेजी के पीछे भागते हैं वहीं कहीं न कहीं हिंदी की मैत्व पूरता आज भी बनी हुई है जिस प्रकार आपकी मां का स्थान कोई नहीं ले सकता, उसी प्रकार हिंदी का सम्मान और जो स्थान हमारे रिदे में हैं वे भी कोई नहीं ले सकता। अंतिम दोह कातर मैं अपनी वानी को विराम देना चाहूँगा। शिराम दरी दिनकर सिंग की कविता प्रिस्तुत करती हूँ। नवदर्म प्रेता कोन हूँ जिसने ना कभी अराम किया विगनों में रहकर नाम किया। धन्यवाद।